Good morning students, good morning all. आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम वाटर एनिमल के बारे में पढ़ेंगे। ओके बच्चों, तो स्टूडेंट्स वाटर एनिमल जैसे fish, F I S H fish, समंदर में ये बहुत सारी होती हैं और बहुत प्यारी प्यारी होती हैं, छोटी बड़ी बहुत बड़ी, ये सब तरह की होती हैं। और ये बहुत कलरफुल भी होती हैं, रंग बिरंगी। तो स्टूडेंट फिश यानी water animal. Crab, C R A B, crab. Crab जो होता है ये केकड़ा होता है। इसकी दो आंखें और बहुत सारे पैर होते हैं एंड इसके दो हैंड्स होते हैं जो कांटे होते हैं इसके हाथ के। ये बहुत शार्प होते हैं और बहुत नोकीले होते हैं। ये समंदर में रहते हैं। Shark, S H A R K, shark. Shark जो होती है समंदर की सबसे बड़ी मछली होती है और ये छोटी-छोटी मछलियों को अपने नोकीले दांतों से खा जाती है। ये ग्रे कलर की होती है और ये बहुत खतरनाक भी होती है बच्चों। ये भी समंदर में रहती है। Octopus, O C T O P U S, octopus. ये बड़े मुंह वाला और बहुत सारे पैरों वाला वाटर एनिमल होता है और ये समंदर में रहता है और ये अपने लंबे लंबे हाथों से किसी भी जानवर को पकड़ लेता है आसानी से। तो ये भी एक वाटर एनिमल है। ओके बच्चों। Crocodile, C R O C O D I L E, crocodile. Crocodile जो होते हैं ये ज़मीन और पानी में रहते हैं और ये बहुत ही डरावने भी होते हैं। इनकी कमर पे लंबे लंबे कांटे होते हैं और इनके दांत बहुत शार्प होते हैं। Sea horse, S E A H O R S E, sea horse. Sea horse जो होते हैं ये समंदर में बहुत सारे होते हैं। ये ज़्यादा बड़े तो नहीं होते हैं लेकिन ये बहुत सारे होते हैं। ये वाटर एनिमल होता है और इसका जो फेस होता है वो बिल्कुल एक घोड़े की तरह होता है, इसीलिए इसका नाम सी हॉर्स होता है। तो बच्चों आज हमने क्या सीखा? आज हमने वाटर एनिमल के बारे में पढ़ा है जो समंदर में या पानी में रहते हैं।